ई स्कूटी को चलते चलते या खड़े हुए भी आग लग जाती थी, यहाँ तक कि ई रिक्शा भी चले थे, उनमें भी आग लगने की घटनाएँ सामने आई थी। काफ़ी जो कंपनियाँ जो ई स्कूटर का निर्माण करती हैं उनको नोटिस जारी हो चुके हैं, स्पष्टीकरण मांगा गया है।
हरियाणा में कृषि विभाग ने ही किसानों की फसलों को नष्ट करने का फैसला किया।
किसानों को कहा था कि वो अपनी धान की रोपाई है वो 15 जून से पहले ना करें। जो किसान थे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है, उनकी फसल को नष्ट किया गया है और साथ ही कई अन्य किसानों को नोटिस भी जारी किए गए हैं जो इस धान को लगाने की तैयारी कर रहे थे।
नमस्कार, D5 Channel Hindi देख रहे दर्शकों का प्रोग्राम खुलासा न्यूज़ का में मैं वंदना स्वागत करती हूं। आज एक बार फिर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट धर्मेंद्र संधू जी। धर्मेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद वंदना जी।
धर्मेंद्र जी, मौसम ने एक बार फिर करवट बदल दी है, मौसम ठंडा हो गया है, कहीं कहीं पर बारिश के साथ साथ ओले भी गिरे हैं।
बिल्कुल वंदना जी, मौसम काफ़ी खुशगवार हो चुका है। इसी के चलते पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली में भारी बारिश हुई है। दिल्ली में कई जगहों पर पेड़ भी टूटे हैं, उसके जो यातायात है वो बाधित हो चुका है। इसी के चलते हिमाचल की बात की जाए तो हिमाचल के जो बड़े ज़िले हैं, चंबा है, इसके अलावा मंडी है, कुल्लू, कांगड़ा, इनमें भी लगातार बारिश हुई और बारिश अब तक जारी है। और मुख्य रूप से बात की जाए तो जो मनाली व लेह मार्ग है वो बंद हो चुका है और इसी के चलते पंडोह जगह एक मनाली के पास, वहाँ पर लैंडस्लाइड होने के बाद चंडीगढ़ मनाली मार्ग भी बंद हो चुका है, जिसको जल्द खोलने के प्रयास किए जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी पर्यटक फंस चुके हैं। और इसी के चलते हिमाचल प्रशासन की ओर से कहा गया है कि जो लोग ज़रूरी काम नहीं है वो अपनी यात्राएं टाल दें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है। ऊपरी हिस्सों के ऊपर बर्फबारी लगातार जारी है, भारी जो बरसात हो रही है, तो इसके चलते लोगों को आगाह किया गया है कि वो अपनी यात्राएं स्थगित कर दें। तो इसी के चलते बात की जाए केलांग से लेह की और साथ ही कुल्लू से काजा की, तो वहाँ पर बस सेवाएं बंद कर दी गई हैं, स्थगित कर दी गई हैं। तो इसी के चलते काफ़ी नुकसान हुआ है, कई गौशालें हैं उनके जो शेड हैं वो उड़ चुके हैं। इसके अलावा घरों को नुकसान पहुंचा है। एक छात्रा की भी मौत हुई है, वो गिर गई कहीं फिसल कर, तो इसी के चलते उसकी जान चली गई। तो भारी बरसात हो रही है, इसी के चलते जितने भी वहाँ के बागबान हैं, कृषि करने वाले लोग हैं, वो काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं। लेकिन मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है और 27 मई तक मौसम ऐसे ही रहने का अनुमान लगाया गया है। और पंजाब में भी काफ़ी स्थानों पर बारिश हुई है और जो लोग धान की रोपाई करना चाहते हैं उनके लिए ये काफ़ी राहत भरी खबर है। जो लोग सब्जियां उगाते हैं उनके लिए भी फ़ायदा हुआ है, लेकिन साथ ही खरबूजा वगैरह जो लोग उगाते हैं उनके लिए नुकसान हुआ है। खरबूजे की जो फसल है वो काफ़ी नुकसानी गई है। तो एक और बारिश ने लोगों को गर्मी से राहत दी है और दूसरी ओर नुकसान भी हुआ है। आज भी पंजाब, हरियाणा में बारिश की संभावना जताई जा रही है।
ई स्कूटर में आग लगने के काफ़ी मामले सामने आने के बाद सरकार ने ई स्कूटर बनाने वाली कंपनियों को तलब किया है। क्या है पूरा मामला?
वंदना जी, सरकार ने फैसला किया था कि जिस प्रकार से ईंधन से चलते जितने भी स्कूटर हैं, गाड़ियां हैं, वो काफ़ी पोल्यूशन करते हैं, तो इसी के चलते शुरुआत की गई थी ई स्कूटर से। ई स्कूटर काफ़ी लोगों के लिए फ़ायदेमंद भी सिद्ध हुआ कि बैटरी चार्ज करो और आप जितनी दूरी तक वो जाती है बैटरी, निर्धारित किया गया था उसका किलोमीटर, तो वहाँ तक आप जा सकते हैं। एक तो आपके तेल की बचत होती है और दूसरा आप पोल्यूशन नहीं करते। तो इसी के चलते काफ़ी मामले सामने आए थे। ई स्कूटी को चलते चलते या खड़े हुए भी आग लग जाती थी, यहाँ तक कि ई रिक्शा भी चले थे, उनमें भी आग लगने की घटनाएं सामने आई थी। डीआरडीओ की एक लैब है, centre for fire explosive and environment safety lab, उसमें जांच के लिए जब इन स्कूटीज़ को भेजा गया तो वहां पर बैटरी में काफ़ी खामियां पाई गई। तो इसी के चलते उस लैब ने ट्रांसपोर्ट मंत्रालय को ये रिपोर्ट सौंपी और अब काफ़ी जो कंपनियां जो ई स्कूटर का निर्माण करती हैं उनको नोटिस जारी हो चुके हैं, स्पष्टीकरण मांगा गया है और साथ ही स्पष्टीकरण के बाद, जांच के बाद जो भी तथ्य सामने आएंगे उनके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। नितिन गडकरी हैं हमारे ट्रांसपोर्ट मंत्रालय के मंत्री हैं, उनका कहना है कि जुर्माना भी किया जाएगा। उन्होंने एक जांच कमेटी भी बनाई थी इसके ऊपर, जिसने भी जांच रिपोर्ट सौंपनी है और कहा जा रहा है कि लोगों की जान को भी खतरा हो सकता है, इसलिए जब स्पष्टीकरण दे देंगी ई स्कूटर बनाने वाली कंपनियां तो उसके बाद कार्रवाई की जाएगी।
हरियाणा में कृषि विभाग ने ही किसानों की फसलों को नष्ट करने का फैसला किया, ऐसा क्यों किया उन्होंने?
वंदना जी, पानी, जल जिसको बचाने के लिए सभी प्रयासरत हैं, इसी के चलते ही सरकार भी चाहती है कि जो ज़मीन के नीचे का पानी है, जो हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसको कम इस्तेमाल में लाया जाए। कारण यह है कि पानी बचाना सबका आज का जो मंतव्य हो चुका है। इसी के चलते ही किसानों को कहा था कि वो अपनी धान की रोपाई है वो 15 जून से पहले ना करें, लेकिन कुछ किसान ऐसे हैं जिन्होंने 15 जून से, अभी 15 जून काफ़ी दूर है, उससे पहले धान लगाना शुरू कर दिया है। धान की एक ऐसी किस्म होती है जिसको सट्ठी बोला जाता है, जो 60 दिन में कहा जाता है कि तैयार हो जाती है, तो किसानों ने वो लगाई थी। इंद्री का मामला है, हरियाणा में इंद्री पड़ता है, वहाँ पे काफ़ी किसान थे जिन्होंने ये फसल लगाई थी और एक दर्जन के जो किसान थे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है, उनकी फसल को नष्ट किया गया है और साथ ही कई अन्य किसानों को नोटिस भी जारी किए गए हैं जो इस धान को लगाने की तैयारी कर रहे थे। और साथ ही बात की जाए किसानों की तो किसानों ने इसका विरोध किया है, कहा है कि हमारी फसल का नुकसान हुआ है, हमने इसलिए पहले फसल लगाई थी कि ये फसल कुछ ही दिनों में तैयार हो जाएगी, उसके बाद हम और फसल लगा लेंगे क्योंकि हमारी गेहूं की फसल का इस बार काफ़ी नुकसान हुआ है, पैदावार कम हुई है।
अक्सर हम लोग मिलावटी चीज़ों का शिकार हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि ये चीज़ें मिलावटी हैं। पनीर, दही, मक्खन बनाने वाली एक फैक्ट्री को सील किया गया। कहाँ की है ये फैक्ट्री?
वंदना जी, अक्सर हम पहले भी जिक्र करते हैं, पहले भी कई प्रोग्राम कर चुके हैं कि जब त्योहारों का सीज़न आता है तो उससे पहले ही स्वास्थ्य विभाग जाग जाता है, सैंपलिंग शुरू हो जाती है। लेकिन अब विभाग ने बिना त्योहार के ही कार्रवाई कर दी है। संगरूर है, पंजाब में पड़ता, उसमें एक रिफाइंड से, रिफाइंड ऑयल जो हम यूज़ करते हैं उससे काफ़ी मात्रा में उत्पाद बनाए जा रहे थे, पनीर, क्रीम, दही, मक्खन सब कुछ बनाया जा रहा था। तो एक गोदाम था फैक्ट्री का, तो उसको सील कर दिया गया है। इससे पहले उसी फैक्ट्री के एक गाड़ी को रोका गया था गुप्त सूचना के आधार पर, और उस गाड़ी को रोकने के बाद उसमें जो उत्पाद थे उनके सैंपल लिए गए थे जो फेल हुए थे। इसके बाद विभाग ने उसी कंपनी के ऊपर कार्रवाई की है और काफ़ी बड़ी मात्रा में वहाँ से नकली सामान बरामद किया है, जिसके सैंपल लिए गए हैं, जिसमें 220 किलो पनीर, 210 किलो घी, 120 किलोग्राम दही, 80 किलो क्रीम व रिफाइंड भी बरामद किया गया है। तो कंपनी के जो मालिक हैं उनका कहना है कि रिफाइंड जो बरामद किया गया है वो कंपनी की जो लेबर है, वहाँ पर मजदूर काम करते हैं, वो अपने इस्तेमाल के लिए लेके आए थे कि वो खुद की सब्जियाँ वगैरह बनाने के लिए। तो हमारे जो सैंपल लिए गए हैं उत्पादों के, वो शक के आधार पर लिए गए हैं। हमारे जो प्रोडक्ट हैं वो बिल्कुल सही हैं, लेकिन साथ ही जो स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी हैं उनका कहना है कि अगर सैंपल सही ना पाए गए तो हम कोर्ट का रुख भी करेंगे, लेकिन इस कंपनी के ऊपर पूरी तरह से कार्रवाई की जाएगी।
आजकल लड़कियाँ किसी भी फील्ड में पीछे नहीं हैं, देखा जाए तो गेम्स में भी नहीं। हरियाणा की एक लड़की ने पूरे देश का नाम रोशन किया है एथलेटिक में पदक हासिल करके। कौन है ये?
बिल्कुल वंदना जी, हरियाणा की बात आती है तो हरियाणा को खेलों का हब कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा। काफ़ी बड़ी संख्या में खिलाड़ी वहाँ से निकलते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं। तो इसी के चलते हरियाणा के इंद्री की लड़की है काजल। काजल गरीब परिवार से संबंध रखती है, उसकी जो माँ है वो मजदूरी का काम करती है, लेकिन फिर भी काजल ने हिम्मत नहीं हारी और बीएससी फाइनल ईयर की पढ़ाई भी कर रही है। और नेपाल में हुई थी एक इंटरनेशनल स्तर की एथलेटिक्स मीट हुई थी, जिसमें उसने 800 मीटर में स्वर्ण पदक हासिल किया, यानी कि गोल्ड मेडल जीतकर हरियाणा का नाम रोशन किया है। इस प्रतिस्पर्धा में पाँच जो देश है उनके खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था, लेकिन उन सबको पीछे छोड़ते हुए गोल्ड मेडल हासिल किया है काजल ने। और काजल के लिए सरकार से उनके जो ग्रामीण हैं, जो उनके आस पड़ोस के लोग हैं, उन्होंने कहा है कि उसके लिए कोई ना कोई सरकार नौकरी का बंदोबस्त करे या फिर उसकी डाइट वगैरह की कोई आ, लगा दिया जाए उसको डाइट पर। तो इसी के चलते ही उसका भव्य स्वागत किया गया, शानदार तरीके से ढोल के साथ उसको गांव तक लाया गया। और इसके अलावा आप हैरान रह जाएंगे कि उसने जिस प्रकार से प्रशिक्षण लिया वो ऑनलाइन लिया। उसकी किसी ऑनलाइन क्लब था, जो एकेडमी थी, उसके साथ संपर्क हुआ तो एक साल तक उसने लगातार कड़ी मेहनत की और ऑनलाइन ही उसने ट्रेनिंग ली और उसके कोच ने उसको ऑनलाइन ट्रेनिंग करवाई और अब वो गोल्ड जीतकर वापस लौटी है।
बिल्कुल, ऑनलाइन चीज़ों का फ़ायदा भी है अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो। अधिकतर लोग बुढ़ापे में अपने माँ बाप को घर से बाहर निकाल देते हैं या भूल जाते हैं। ऐसी ही एक घटना हमारे सामने आ रही है जिसमें माँ बाप ने गुहार लगाई है कोर्ट में कि बच्चों से मिलना है। क्या है पूरी जानकारी?
वंदना जी, पंचकुला का मामला है। पंचकुला में वृद्ध माता पिता रहते हैं, लेकिन उनका बेटा, इकलौता बेटा गुरुग्राम में किसी बड़े बैंक में मैनेजर है। पूरे उसको प्यार से पाला, लेकिन वो बेटा उनको मिलने नहीं आ रहा। तो उन्होंने काफ़ी प्रकार से उसको समझाया, रिश्तेदारों ने भी समझाया, लेकिन जब नहीं आया वो तो हाई कोर्ट का रुख किया है माता पिता ने। उन्होंने कहा है कि हमें पैसा नहीं चाहिए, हमें प्यार चाहिए, देखभाल चाहिए और जिस उम्र के मुकाम पर हम पहुंच चुके हैं वहां पर प्यार और स्नेह चाहिए होता है, साथ में देखभाल चाहिए होती है। लेकिन बेटा ना तो उनको साथ लेके जा रहा है और ना ही उनसे मिलने आता है। तो उन्होंने कहा है कि कम से कम हाई कोर्ट ऐसा प्रावधान कर दे कि वो बेटा उनको महीने में एक बार मिलने के लिए आ जाए। और बड़ी बात है कि उस बेटे की लव मैरिज हुई थी, लव मैरिज को अरेंज मैरिज में तब्दील किया था माता पिता ने, लाखों रुपए उस मैरिज के ऊपर भी खर्च किए थे, लेकिन बेटा और बहू गुरुग्राम में रह रहे हैं और उसको मिलने नहीं आ रहे। तो इसी के चलते कोर्ट ने भी उस बेटे को नोटिस भेज दिया है। और इसके अलावा हाई कोर्ट ने नोटिस भेजा है हरियाणा के गृह मंत्रालय को, गृह विभाग को, और साथ ही पंचकुला के पुलिस अधिकारियों को, चंडीगढ़ के एसएसपी को भी भेजा गया है नोटिस कि इसका किस प्रकार से हम हल निकाल सकते हैं, किस प्रकार से इसका समाधान कर सकते हैं, क्योंकि समस्या काफ़ी बड़ी है। माता पिता बच्चे को पालते हैं, पूरा उसका ध्यान रखते हैं, लेकिन इस उम्र में आकर अगर बच्चे ध्यान नहीं रखते तो हाई कोर्ट तक ये मामला पहुंच चुका है।
धर्मेंद्र जी, विभिन्न खबरों पे अपना प्रतिक्रम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद वंदना जी।
कल फिर से ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर होंगे प्रोग्राम खुलासा न्यूज़ का में। तब तक के लिए नमस्कार।